मतलब की इस दुनिया से मुझे को तो नफुरत है समविरे हमें तेरी जरूरत है तु किर्पा कर बाबा किर्टन करवाऊँगा किर्टन कराऊँ ऐसा इतिहास बना दोगा अमारे बाबोजी बैठे इने भी जी जिनकी कलम ने पता नहीं कैसे कैसे भजन दिये बाबोजी आप मेरी भावनाओं को समझ सकते हैं कि जब मैं लिखता हूँ तो मैं किसी करोडपती को सामने नहीं रखता मैं जितना भी लिखता हूँ मेरे सामने कोई रिक्षे वाले को रखता हूँ कोई रेडी वाले को रखता हूँ कोई गोल गप्पे बेचने वाले को रखता हूँ कि बाबा कभी इन पे भी महर करना कि किसी पंडाल के बाहर ये रेडी ना लगा रहे हो एक दिन ऐसा भी पंडाल सजे जब ये सजा रहे हो और बाहर कोई और रेडी लगा रहा है उसकी भी तो बाबा की फागुन की होली है साथ तो मिलकर गाना तो किर्पा कर बाबा किर्टर कर वाओगा किर्पा कर बाबा किर्टर कर वाओगा किर्टर कर वाओगा की चार बड़ा दूँर कि अ कीek मेरे वह कहें मैं टाला कि यह बात मिल के किर्वा बैडे बाबा, किर्वान करवाओं का मैं किर्वान कराओं ऐसा, किर्वान कराओं ऐसा इतिहास बड़ा दूँगा और है शाम बाबा, इस दर्वार में जोग ठाएं दोनों हाथ उनकी बिगड़ी बना दो फागुड मेले में हाथ रहाथ जो बजाएं ताली, भोजन की कभी खाली ना रहे थाली और जो लगाएं चेकारा, उनको दिखाना जिन्दगी का नजारा बोलो खाटू, नरेश की शाम बाबा की, लख दागार की पिछे वालों के लिए का रहा हूँ देखो ये, खोली खेलने वालों का शोर नहीं है जरा शोर आएं सबर्दस्त पता लगे जितो मेरा ऐसा करे जितो मेरा ऐसा करे किस-किस का दिल करता है बाबा को दिल में बसा देगा अचा मैं देखना चाहता हूँ आप बजन सुन्तने भियो की नहीं सुन्ते मैं आदी लाइन आउंगा देखता हूँ पूरी करते हो की नहीं गजब मेरे गजब धारे सिर्थों के सेटे एक बादा गजब मेरे लाटू अचे गजब धारे लाटे सिर्थों के सेटे मैं भाई भती जोंके पहने बेटियों के और बहने बेटियों के आव भती जोंके और बहने बेटियों के कहने बने वाउगा बाबा पे सब का अधिकार है पर बाबा के किर्टन ऐसे ऐसे करवाने की सब का मन होता है मैंने अपने 26 साल के अनुभवने हाज से 22 साल पहले जिस सेट के घर किर्टन किया था न जिस सेट की फैक्टरी में किर्टन किया उस सेट की फैक्टरी के बाहर चाय बेजने वाला भी 22 साल पहले आकर बोला कि बाबा जैसा ही सेठ ने कराए एक दिन मैं भी कराऊंगा 22 साल बाद उस चाय वाले के भी किर्टत करके आया साथ सबका अधिकार है इस पे ये किसी की वपोती नहीं है ये अपने भक्तों की वपोती है जो उसे प्यार करता है ये उसी का है साथ मैं भाई भटी जो बेखियों के ये बने वाऊंगा और बाबा किर्पा करना जान पे चंदरियान तीन पहुँच गया है एक साड़े साथ सोगर्च का प्लोट हमारा भी काड़ देना और ये सोचता हूँ कि जब चांद में मंदिर बन जाएगा तो पाकिस्तान देखेगा किसको क्योंकि जंदे में चांद और चांद पर जंदा होने में बाब बेटे का फरक होता है तुनियांखे कोणों में तिरा डंका बजा दूंगा तुनियांखे कोणों में आपको गाना है इरता निका जाओ मैं तित्यास बढ़ा दूंगा इरता निका जाओ ऐसा इन लोगों की खुद की सो सो करोड रुपे की टर्मोवर है न वो कहते बाबा से मंगला मत मागा करो बाबा से गाडी मत मागा करो बाबा से शोरू मत मागा करो शरम नहीं आती तुम्हे मांगते हुए उसको कहना ठीक है शरम आगी तू दे दे साइकल भी खड़ी नहीं करने देता अपने घर के आगे और एक ये लीला घोड़ा लेके खड़ा हो जाता है हमारे घर के आगे तो उसकी माने किसकी माने जब बाबा की मानता हो हाथ उठाना और दोरदार ताली बज़ेसरा हाथों में मेंधी लग जाए इतनी दोर से ताली बज़ेसरा है देखता हूं ये भी आता है कि नहीं आता दुनिया कैसे बाबा हमारा क्योंकि खार तु आला से खोंका से खोंका से मैं फूलों से बाबा शिंगार कराओंगा तीरे खात तीरे सामरिया छंपन भोग बनाऊंगा तीरे खात तीरे सामरिया छोग बनाऊंगा जिसको चूर्मा बनाना आता है नो जिसको चूर्मा बनाना आता है नो वो किसी की बात में मताना कि हमें शाम रिजाना नहीं आता जिसको चूर्मा मनाना आता है उसे बाबा रिजाना आता है और तुम ताली मत बजाओ इनका डिपार्टमेंट है जाजू भाई अभी एक लड़की लड़का देखने गई या लड़का लड़की को देखने आया लड़की ने कुछ नहीं पूछा लड़के को बोली तुम मुझे पसंदो लड़का बोला दो मिनिट में पसंद कर लिया ऐसा क्या देखा बोला परसो आगे से जा रही थी त तो काम आएगा पसंद है यार छोड़ना तो शुक्र है मुस्कराईये साब आप होली में है और जो होली में नहीं हसता वो कभी नहीं हसता सा ताली बया कर दो हांटू नरेश ही अब देखां ये लाइन भी आती कर दिया सी खाटू वानेश आमजी ओ पंदा तेरा पापा हांटू वानेश आमजी ओ बंदा तेरा पापा जब चड़ेगी ये ये शोर कुछ भी नहीं है एक बार आर आना चाहिए एक माक और देता हूँ जब चड़ेगी जब चड़ेगी कुमरी तेरे नाम की परवान की संसार की जब चड़ेगी कुमरी तेरे नाम की मैं पूलों से बाबा तेरे खा तेरे सामरिया चपन भोग बनाओंगा मैं एक एक करके हाथों से खिला दूगा मैं एक एक करके मैं किरतन का जाबा अर्मान रखो मैं किरतन का राम अभी बाई सन्वरी को दिये जलाए कि नहीं जलाए उस दिन पता लग गया था कौन दोगला हिंदू है और कौन कट्टर हिंदू है मैं मुझे गर्व है कि शाम परिवार से मुझे चुना गया उस दिन अयोत्या नगरी में जाने के लिए मुझे गर्व है करहिया में दल नहीं गया साब खाटू शाम जी का एक छोटा सा सेवत भी गया और मुझे उससे भी ज्यादा प्रसंता तब हुई जब अम्बानी मेरे पीछे खड़ा था क्यों? क्योंकि राम मंदिर के दर्शन पहले संतों को कराए गए फिर भक्तों को कराए गए फिर जाके सेठों को कराए गए लिखा था मैंने ताटा हो चाहे अम्बानी इनकी भी सुलो का आली ताटा हो चाहे अम्बानी उनकी भी सुलो बिड़ला हो चाहे अडाली खाटू में भरते हैं पारी भी बिड़ला हो चाहे अडाली खाटू में भ़रते हैं लिदा मांगने में न हो न तू ले देने में वो घोताना ले आटू बाला एो खोंक असे जैओ के हो यहाँ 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 जा बात है मैंने चुपाएं है सब तुम से पाया है मैंने आया है साथ खुम खे ये मैं देख रहा हूं बड़े नौजवान आए हैं यहां हमारे भाई आए हैं और बाबा छोटा सा बच्चा भी लेकर कोई आया है कितने महीने का आया है चार बच पांच महीने आप पहली बार खाटू कितने साल पहले आई थी चार साल पहले और बच्चा पाँच महीने कही आ गया देखो तुम्हें जा के 25 साल में बाबा मिला लेकिन तुम्हारे कारणों से पाँच महीने में ही मिल गया साड़े चौवी साल मुनाफे में है वो यह मेरे युवा भाई है मैंने साथ बोलना बोलो ना तो किसी के लंबे बाल पे मरो ना तो किसी के लंबे ना ही किसी के गोरे गाल पे मरो ना ही किसी के गोरे ना ही किसी की मतवाली चाल पे मरो ना ही किसी की मतवाली अरे मरना है तो यह शोदा के लाल पे मरो पाके भी आरी लाने की ज्यादा लेना है तो ज्यादा देना पड़ेगा समय ज्यादा लेना है तो समय ज्यादा देना पड़ेगा काम कैसा भी हो था गुड में खाटु आना पड़ेगा मैंने जो पाया भेरा जब तुम से पाया मैं जहां खड़ा हुआ सब तेरी माया है मैं जहां खड़ा हुआ सब तेरी माया है जब मैं खुद पे लुटाता है मैं तेरे खा तेरी लुटातू गां हिरुआ को bucks जब मैं खड़ा हुआ सब तेरी माया हुआ सब तेरी लुटातSON ऐसा इत्हार बढ़ना दूरा